आपका सवाल नंबर एक है, बर्फ से बने घर को क्या बोला जाता है? आपका ऑप्शन है ई इग्लू, बी आइस घर, सी कुछ नहीं, डी सफेद घर। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए इग्लू। आपका सवाल नंबर दो है, रावण का असली नाम क्या था? आपका ऑप्शन है ई रावण, बी दशनन, सी दशग्रीव, डी कुछ नहीं। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी दशग्रीव। आपका सवाल नंबर तीन है, कौन से पौधे में फूल नहीं होते हैं? आपका ऑप्शन है ई केला का पौधा, बी फन, सी नीम, डी आक। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी फन। आपका सवाल नंबर चार है, मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? आपका ऑप्शन है ई अग्नाशय, बी यकृत, सी पीयूष ग्रंथि, डी कोई नहीं। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी यकृत। आपका सवाल नंबर पाँच है, लार किसके पाचन में सहायक होती है? आपका ऑप्शन है E starch, B protein, C carbohydrate, D वसा। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए स्टार्च। आपका सवाल नंबर छः है, सर्वाधिक अंडे देने वाली मुर्गी का नाम क्या है? आपका ऑप्शन है E white leghorn, B minnow, C दोनों ही, डी कोई नहीं। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी दोनों व्हाइट लेगहार्ग और मिनोक। आपका सवाल नंबर सात है, ऐसा कौन सा पक्षी है जिसके पंख नहीं होते हैं? आपका ऑप्शन है ई कबूतर के, बी मुर्गी के, सी कीवी के, डी मिनोक के।
आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी कीवी। आपका सवाल नंबर आठ है, घोड़े के बच्चे को हिंदी में क्या कहते हैं? आपका ऑप्शन है ई अश्व, बी बछेड़ा, सी बाछड़ा, डी छोटा घोड़ा। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी बछेड़ा। आपका सवाल नंबर नौ है, घोड़े के घर को क्या कहा जाता है? आपका ऑप्शन है ई तबेला, बी अश्वशाला, सी घोड़शाला, डी अश्वबेला। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी अश्वशाला। आपका सवाल नंबर दस है, कौन सा पक्षी दूध देता है? आपका ऑप्शन है ई चमगादड़, बी मुर्गी, सी चील, डी शुतुरमुर्ग।
आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए चमगादड़।
अगला सवाल है आपके लिए, जिसका जवाब आपको मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। आपका सवाल होगा, प्रतिवर्ष हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? आपका ऑप्शन है ई ग्यारह नवंबर को, बी ग्यारह अप्रैल को, सी पाँच सितंबर को, डी चौदह सितंबर को।
तो सभी से निवेदन है कि यदि आपको इस सवाल का जवाब मालूम है तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।